deepakgupta. तो आज हम बात करेंगे problem number two of projectioofsolid के बारे में। इसके पहले मैंने एक वीडियो लिया है, ये देखिए ये वीडियो लिया है क्वेश्चन नंबर वन। ओके, तो इसका लिंक आपको ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो एक बार आप वहाँ पे जाके इसको देख लीजिए। ओके, नाउ तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये भी सेम है, टाइप फोर का सम आएगा, ये भी axis incline to HP and parallel to the VP. क्या रहेगा, ये भी टाइप फोर का सम है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ये type four axis incline to VP और axis incline to HP and parallel to VP. Okay, चलिए देखते हैं हम लोग अभी सब में क्या क्या दिया है। सो, क्या एक square pyramid है, ओके, और base edge कितना है इसका, देखिए एक square pyramid मैंने छोटा सा मैंने ड्रॉ किया है। तो ये नीचे का बेस क्या होगा, स्क्वायर होगा, और ये pyramid की तरह ऊपर से एक पॉइंट रहेगा अपेक्स का, दिस कॉल्ड एज अपेक्स। इसके एजेस है A B, base edge A B, B C और हिडन एज यहाँ पे डी सी और हिडन एज यहाँ पे ए डी। तो जो base edge है that is A B B C is equal to C D and is equal to A D. इसका लेंथ कितना है इसका, फोर्टी एम एम। कितना है वो, फोर्टी एम एम का इसका लेंथ है। और उसका जो हाइट है, एक्सिस का हाइट, ओके, यहाँ से लेके अगर एक्सिस यहाँ पे है तो इसका जो हाइट होगा, the axis height is seventy M M. कितना है वो, सेवेंटी एम एम का एक्सिस का हाइट है। Is resting on one of its triangular face, इसके कोई तो किसी एक triangular face पे ये बैठा हुआ है, ओके, एक triangular face पे ये बैठा हुआ है, okay. Now resting on one of its triangular face, so I will say कि ये जो है, ये जो triangular face है, ये पीछे वाला डीसी, ये triangular face पे ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पे ये रेस, रेस कर रहा है, ये फेस आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये ऐसा आएगा, देखिए ये सी, ये डी और ये ऊपर पी। तो ये फेस क्या, क्या है, on horizontal plane, that is ground पे वो रखा हुआ है ये प्लेन को। Draw the projection of the pyramid when the base edge contained by that face, that triangular face, okay, base edge, ये तो ये, ये triangular face है तो ये इसका base edge हो गया। ये base edge जो है सी डी जो है is perpendicular to the VP, क्या बोला है, perpendicular to the VP है, ओके। तो चलिए देखते हैं ये सबको हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें एक एक्स वाई लाइन ड्रॉ करनी है, ओके। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, एक एक्स वाई लाइन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। नाउ देखिए एक सुटेबल डिस्टेंस पे मिड ऑफ द पेपर पे आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है एक्स वाई की। देखिए एक्स वाई लाइन आपको ड्रॉ करनी है विद द हेल्प ऑफ, देखिए एक्स वाई लाइन जो है बनाया मैंने, ये एक्स और ये वाई, इसके लिए आपको यूज करना है एच वाली पेंसिल। ओके, नाउ उसके बाद आपको क्या बनाना है, एक स्क्वायर बेस बनाना है। बट कहाँ बना है, ट्रू शेप कहाँ बनेगा? देखिए टाइप फोर का सम है, ये क्या है, टाइप फोर का सम है। और यहाँ पे क्या लिखा है, एक्सिस इंक्लाइन टू HP है। क्या है यहाँ पे, एक्सिस क्या है, इंक्लाइन टू HP है। तो इसका ट्रू शेप कहाँ बनेगा, ट्रू शेप ग्राउंड में बनेगा। मतलब ट्रू शेप कहाँ बनेगा इसका, HP में बनेगा। कहाँ बनेगा, HP में। तो एक्स वाई लाइन के ऊपर जो होता है वो होता है VP प्लेन, उसके जो नीचे होता है वो होता है HP प्लेन। ओके, उसी तरह हम लोग इसको बोलते हैं, इसको जो हम लोग बोलते हैं फ्रंट व्यू और इसको हम लोग बोलते हैं टॉप व्यू। तो जो टॉप व्यू में इसका क्या आएगा, ट्रू शेप आएगा। जो स्क्वायर जो दिखेगा, अगर ऑब्जर्वर ऊपर खड़ा है, यहाँ से देख रहा है, तो यहाँ से देख रहा है ऑब्जर्वर, तो जो स्क्वायर जो दिखेगा आपको वो कहाँ दिखेगा, इन अ HP में, that is in top view में दिखेगा। नाउ तो देखिए हम इसे बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले एक कन्वीनियंट डिस्टेंस पे, एक कन्वीनियंट डिस्टेंस पे क्या करना है, कन्वीनियंट डिस्टेंस पे सेम मैं अज्यूम करता हूँ twenty M M from the X Y line. कहाँ से, twenty M M from the X Y line में मार्क करता हूँ और ट्वेंटी एम एम से एक कन्वीनियंट डिस्टेंस पे उसको मुझे एक square pyramid बनाना है। तो इसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक एक्स वाई लाइन को एक नाइन्टी डिग्री की लाइन ड्रॉ कर दी मैंने और एक कन्वीनियंट पॉइंट पे पॉइंट मार्क कर दिया, से पॉइंट ए। ओके, नाउ फिर वहां से मैं क्या करूंगा, वहां से मैं ट्वेंटी में मेजर करूंगा, सॉरी फोर्टी में मेजर करूंगा। जो एज है उसका base edge कितना है उसका, फोर्टी एम एम का उसका base edge है। तो ये पॉइंट ए से एक फोर्टी में मार्क करूंगा, यहाँ आया फोर्टी एम एम, उसका नाम दूंगा बी। नाउ सिमिलरली क्या करूंगा, एक यहाँ से एक नाइन्टी डिग्री ड्रॉ करूंगा। देखिए ये पॉइंट ए से क्या करूंगा, नाइन्टी डिग्री ड्रॉ करूंगा इस तरह से। और अदरवाइज क्या करना है आपको, एक्स वाई लाइन को क्या करना है, पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है पॉइंट ए और पॉइंट बी से। देखिए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दी। उसी तरह यहाँ से भी आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है, ये भी चलेगा। अदरवाइज प्रोटेक्टर यूज कीजिए, डी यूज कीजिए और वहां से नाइन्टी डिग्री ड्रॉ कीजिए। नाउ यहाँ पे मार्क कीजिए फोर्टी एम एम अगेन। देखिए क्या करना है, फोर्टी एम एम मार्क करना है, यहाँ पे फोर्टी एम एम मार्क किया और सिमिलरली यहाँ पे भी फोर्टी एम एम मार्क कर दिया।
ओके, नाउ अब ये दो पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए। ओके, मेक श्योर दोनों लाइन पैरेलल होनी चाहिए। ओके, नाउ ज्वाइंट हो गया। अभी नाम दीजिए ए बी, ये सी और ये डी हो गया। तो ये आपका क्या बन गया, यहाँ पे स्क्वायर बन गया, ट्रू शेप बन गया। नाउ अभी जब टॉप से देखेंगे तो ये जो एज है, ये एज, ये एज और ये एज और पीछे गए चारों के चार जो स्लैंट एजेस है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लैंट एजेस। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, slant edge. Slant edge A P, slant edge, A P, slant edge P B, slant edge P C, slant edge A, P D, सबके सब आएंगे। तो स्लैंट एज ड्रॉ करना है, तो कैसे ड्रॉ करना है देखिए, तो डायगोनल ज्वाइन कर दो, ए से सी ज्वाइन कर दो, ज्वाइन कर दिया, डी से बी बी ज्वाइन कर दो, जहां पे डायगोनल कट होगा उसको बोलिए अपेक्स पॉइंट पी। क्या बोलेंगे उसको, अपेक्स पॉइंट पी। साथ ही साथ वहां पे क्या होगा, नीचे का जो बेस पॉइंट होगा एक्सिस का ओ, ओ भी होगा। तो P stand for the apex point, O stand for the axis का पॉइंट ऑन द बेस। तो ये बन गया। ये आपने फर्स्ट ड्रॉ किया, आपने यूज करके टू एच का पेंसिल। नाउ अभी क्या करना है, इसको आपको डार्क कर देने का है using the using of the, sorry, two H का पेंसिल ड्रॉ किया, अभी एच का पेंसिल यूज करके इसको डार्क कर दीजिए, देखिए इस तरह से। ओके, ड्रॉ कर दिया आपने। नाउ अभी देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, projectioofsolid में सबसे पहले हम लोग उसका इनिशियल पोजीशन बनाते हैं। क्या बनाते हैं, इनिशियल पोजीशन। इसको हम लोग बोलते हैं स्टेज वन। क्या बोलते हैं इसको, stage one. That is the initial position of the pyramid. Pyramid आपका किस तरह से रुक खड़ा है। ओके, नाउ तो ये हो गया, ये ए बी सी डी, ये ओ कॉमा पी। ओके, बन गया। नाउ क्या करना है आपको, जितने भी कॉर्नर्स है, जितने भी पॉइंट्स है, उसको आपको एक्स वाई लाइन पे प्रोजेक्ट करने हैं। ओके, पैरेलल लाइन इस तरह से प्रोजेक्ट कर लिया आपने। नाउ तो ये ओपी जो है एक्सिस का लाइन है, क्या है वो, एक्सिस का लाइन है। इसको आगे एक्सटेंड कीजिए, इसको आगे और एक्सटेंड कीजिए, एक्सटेंड कर दिया आपने इसको। नाउ एक्सटेंड करने के बाद एक्सिस का लेंथ कितना है वो यहाँ पे रेस्ट करेगा, ऑन एक्स वाई लाइन पे वो रेस्ट करेगा। उसका लेंथ कितना है एक्सिस का, सेवेंटी एम एम। कितना है वो लेंथ, सेवेंटी एम एम मार्क कर दीजिए।
तो ये मैंने सेवेंटी में मार्क कर दिया। तो वो होगा मेरा पॉइंट पी। क्या हो जाएगा वो? पॉइंट पी। नाउ जैसे ही मैंने यहाँ से इसको प्रोजेक्ट किया तो ये मिलेगा, ये पी डैश होगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, एक्स वाई लाइन पे प्रोजेक्ट होगा तो वो होगा ए डैश और बी डैश। तो हम लोग कभी भी HP में नॉर्मल लेटर यूज करते हैं ए बी सी डी, और सेम लेटर हम लोग VP में यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, डैश के साथ। ओके, डिफ्रेंशिएट करने के लिए इजी पड़ता है। तो यहाँ पे क्या आएगा पॉइंट, ये जो पॉइंट है किसका प्रोजेक्शन है, डी सी और सी का प्रोजेक्शन है। ओके, डी डैश और सी डैश आएगा, डी और सी का प्रोजेक्शन है। नाउ अभी देखिए स्टेटमेंट क्या दिया था कि आपका जो है, जो base edge होगा, देखिए draw the projection of solid, क्या लिखा है, draw the projection of solid when the edge of base contained by triangular face is perpendicular to VP। तो ये जो base edge है, देखिए ये triangular face है आपका, ये आपका क्या है, this is your triangular face, ये आपका क्या है, triangular face है। इसका triangular face का ये एज क्या है, this is perpendicular to VP, ये क्या है, this is the perpendicular to VP। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे हो गया। नाउ अभी क्या करना है आपको, ए बी पॉइंट से, ये पॉइंट से अपेक्स का जो पॉइंट है उसको ज्वाइन करना है। उसी तरह से पी पॉइंट और ए पॉइंट को आपको ज्वाइन करना है और नीचे का पॉइंट को भी आपको डार्क कर देना है। हो गया। नाउ और यहाँ से आपको एक उसका एक्सिस दिखा देना है। हो गया एक्सिस। नाउ ये बन गया आपका स्टेज, स्टेज वन बन गया पूरा कंप्लीट। इसको हम लोग बोलते हैं सेट वन, इसको हम लोग बोलते हैं सेट टू। नाउ ये हो गया इसका इनिशियल पोजीशन। अभी मुझे क्या बोला स्टेटमेंट में कि ये जो triangular face है वो कहाँ पे है, ऑन द HP. कहाँ पे, on the HP. On the HP बोलो या ऑन द ग्राउंड बोलो, क्या होगा, सेम होगा। मतलब अब मुझे ये जो फेस है, ये जो फेस है बेसिकली इसको, ये जो प्लेन है एक्स वाई का, HP का, उसके ऊपर इसको गिराना है। मतलब सेम फिगर को मुझे क्या करना है, रिप्रोड्यूस करना है। ओके, तो ये यहाँ पे आएगा, इसको मुझे यहाँ पे रिप्रोड्यूस करना है। नाउ तो रिप्रोड्यूस करने के लिए आपको यहाँ पे कंपास लगेगा। देखिए हम लोग तो सबसे पहला किसी भी सूटेबल डिस्टेंस पे एक पॉइंट मार्क कर लीजिए। से मैंने ये पॉइंट मार्क कर लिया। जैसे ही पॉइंट मार्क करोगे तो कौन सा पॉइंट होगा, ये ये पॉइंट होगा, ये पॉइंट का नाम होगा डी डैश सी डैश। क्या नाम होगा, डी डैश सी डैश। ये होगा मेरा L T, line of tilting. क्या होगा ये, एल टी। इधर से मैं इसको क्या कर रहा हूँ, टिल्ट कर रहा हूँ। इधर से मैं इसको, ये फेस को यहाँ पे गिरा रहा हूँ, तो ये होगा L T, line of tilting. Now ये मिल गया। उसके बाद क्या करना है आपको, डी से डी डैश से सी डैश से लेके पॉइंट रख के पी डैश तक आपको आर्क बना लेना है। आर्क बना लिया, यहाँ पे रखना है और उसको एक्स वाई लाइन को कट करना है। जहाँ पे कट होगा पॉइंट, वो पॉइंट का नाम होगा मेरा पी डैश। क्या नाम होगा उसका? पी डैश। नाउ सिमिलरली क्या करूँगा मैं, डी सी डैश से का पॉइंटर रखूंगा और जो पेंसिल होगा वो ए डैश बी डैश के पॉइंट पर रखूंगा इस तरह से। ओके, रखा ना, फिर यहाँ पे रख के यहाँ से एक आर्क कट कर दूंगा। Now then A dash B dash से पॉइंट लेके पी तक मेजर करूंगा और उसको ए डैश पी डैश से, नो ये पी डैश से नहीं, ये तो हो गया, ये पी से ए का यहाँ से लेके एक आर्क कट कर दूंगा। जहाँ पे आर्क कट होगा तो यहाँ पे आर्क कट हो गया, तो वो पॉइंट का नाम होगा मेरा ए डैश बी डैश। क्या नाम होगा उसका? A dash B dash. Now आपको क्या करना है, अभी वो पॉइंट ज्वाइन कर देना है। देखिए इस तरह से ज्वाइन कर दिया, ये भी ज्वाइन कर दिया और ये भी ज्वाइन कर दिया। ओके, नाउ अभी क्या करना है आपको, अभी पॉइंट बचा है यहाँ पे का, उसका नाम है ओ डैश, एक्सिस का पॉइंट। तो हम लोग अभी एक्सिस के पॉइंट को भी ज्वाइन करेंगे। तो देखिए, तो हमें क्या करना है, डी डैश सी डैश से ओ तक की दूरी नापनी है। ओके, इस तरह से इसकी दूरी नापनी है और उसको डी डैश सी डैश पे रख के ये जो लाइन है ए बी वाली वहाँ पे कट कर देनी है। कट कर दिया, फिर उसका नाम हो जाएगा मेरा ओ डैश। ना अभी क्या करना है आपको, ओ डैश से पी डैश आपको ज्वाइन करना है। वो क्या है, एक्सिस का लाइन है, तो इस तरह से वो ज्वाइन कर देना है। नाउ ये होने के बाद आपको यूज करना है एच का पेंसिल और जो भी है आपको इसके जितने भी पॉइंट्स है उसको नीचे प्रोजेक्ट करने हैं। देखिए किस तरह से। नाउ और इसका जो नाम होगा ये होगा मेरा सेट नंबर थ्री। ये क्या है, स्टेज टू अभी बन रहा है ये यहाँ पे स्टेज टू। स्टेज टू का ये पहला फिगर है, उसका नाम है सेट थ्री। नाउ अब भी देखिए डीसी को पैरेलल रखना है। देखिए रोलर स्केल को 90 डिग्री रखना है, ये एक्स वाई लाइन को, मतलब डीसी को पैरेलल रखना है और वहां से स्मूथली उठा के डी डैश सी डैश से नीचे लाइन ड्रॉ करना है। उसी तरह से ओ डैश से भी नीचे लाइन ड्रॉ करना है, ए डैश बी डैश से भी लाइन ड्रॉ करना है और यहाँ से पी डैश से नीचे लाइन ड्रॉ करना है। नाउ सिमिलरली एक्स वाई को क्या करना है, अगेन पैरेलल लेना है और यहाँ से ए और डी से लाइन पास करनी है। उसी तरह से पॉइंट अगेन देखिए मिस हो गया, हिल गया तो अगेन आइए बैक और पैरेलल लेके लाइन ड्रॉ कर दीजिए। सिमिलरली नीचे आना है और यहाँ से भी आपको लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन ड्रॉ हो गया। लाइन ड्रॉ होने के बाद आपको पॉइंट मार्क करना है। देखिए किस तरह से आपको पॉइंट मार्क करना है। तो देखिए ये जो लाइन है वो डी डैश सी डैश का लाइन है। तो यहाँ पे डी और सी कहाँ पे, तो देखिए डी यहाँ पे, तो ये आ जाएगा डी, यहाँ पे सी है, ये लाइन है डी और सी डैश का, तो ये हो जाएगा सी। उसके बाद ये लाइन है ए और बी का, तो ये भी लाइन है ए और बी का, तो देखिए ये लाइन है ए का, तो यहाँ पे हो जाएगा ए, ये लाइन है बी का, तो और ये लाइन है बी का, तो ये हो जाएगा यहाँ पे बी, और यहाँ पे पी का लाइन है तो ये हो जाएगा पी, और यहाँ से ओ का लाइन आ रहा है, यहाँ से ओ का लाइन आ रहा है, तो ये हो जाएगा ओ। नाउ अब यहाँ पे रूल क्या है, outer point must be dark. तो आउटर पॉइंट कौन कौन से है, तो पी डैश मेरा आउटर पॉइंट है अपेक्स का, ए डैश आउटर पॉइंट है, सॉरी ए आउटर पॉइंट है, डी आउटर पॉइंट है, सी आउटर पॉइंट है और बी भी मेरा आउटर पॉइंट है। अब मैं इसको ज्वाइन करूंगा। देखिए किस तरह से मैं अभी इसको ज्वाइन करता हूँ। ज्वाइन कर दिया, ओके, ये मेरा आउटर पॉइंट ज्वाइंट हो गया। नाउ अभी मुझे क्या करना है, इसका जो बेस है, इसका जो pyramid का जो बेस है वो बनाना है। देखिए तो बनाने के लिए देखिए क्या है यहाँ पे ए बी सी डी है, तो आपका ए बी तो बन गया, बचा क्या है ए बी। अभी ए बी हिडन है कि डार्क है मुझे फाइंड करना है। देखिए किस तरह हम फाइंड करेंगे। ए बी अगर ऑब्जर्वर यहाँ पे, ऑब्जर्वर कहाँ पे है, यहाँ पे ऑब्जर्वर है, तो ये ए बी पॉइंट दिख रहा है क्या ऑब्जर्वर को? यस, ए बी पॉइंट इसको दिख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा मेरा डार्क लाइन। क्या हो जाएगा, डार्क। नाउ ये होने के बाद आपको क्या करना है, इसके जो स्लैंट एजेस है वो बनाने हैं। देखिए स्लैंट एज ए और पी कनेक्ट है, बी और पी कनेक्ट है, अब बचा है ए, डी और पी और सी और पी। देखिए आपको दिख रहे हैं क्या, देखिए डी और सी जो है एक पॉइंट पे नीचे लाई कर रहे हैं, डाउनवर्ड ने सोए हुए हैं, किधर, जमीन के ऊपर, तो वो पॉइंट आपको नहीं दिखेंगे। ओके, कहाँ पे, जमीन पे लाई डाउन है, तो आपको ये पॉइंट नहीं दिखेंगे। ओके, तो वो क्या होंगे, वो होगा आपका हिडन लाइन। देखिए तो डी और पी से आपको हिडन लाइन बनानी है।
बन गया हिडन लाइन। नो इस तरह से आपका हिडन लाइन बन गया। तो ये इस तरह से आपका ये पूरा स्टेज टू भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ये होगा मेरा स्टेज टू और ये होगा मेरा सेट नंबर फोर। तो हमने स्टार्ट कहाँ से किया? हमने स्टार्ट स्टेट वन से किया, सेट वन से। क्यों किया? बिकॉज एक्सिस क्या था, इंक्लाइन टू HP था। ओके, देन उसको हमने प्रोजेक्ट किया, उसका इनिशियल पोजीशन हमने फाइंड आउट किया कि आपका इनिशियली square pyramid कैसा दिख रहा है। देन हमने उसको टिल्ट किया एज इट इज, कहाँ पे, ये फेस पे, और इसका ये जो है triangular face पे, और ये जो base edge है वो क्या है, perpendicular to the X Y line. Then उसका हमने एज इट इज रिक्रिएट किया, जो पॉइंट थे जैसे हिडन थे और जैसे डार्क थे सब बना दिए। उसके बाद इसको नीचे प्रोजेक्ट किया सेट फोर बनाने के लिए, और यहाँ से भी प्रोजेक्शन लिया और पॉइंट हमने मार्क किया। उसके बाद हमने क्या किया, जितने भी आउटर पॉइंट है उसको डार्क कर दिया। वो होने के बाद हमने क्या किया, उसका जो बेस है वो बनाने गए। तो बेस में हमने देखा कि सबके सब क्या है यहाँ पे डार्क दिख रहे हैं। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमें स्लैंट एज बनाने, क्या बनाने हमें, स्लैंट एज बनाने। तो स्लैंट एज क्या है, हमने उसका भी using the care of the visibility हमने उसको ड्रॉ किया। सो होप आपको ये मेरा वीडियो समझा होगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।